हेलो दोस्तो नमेश खार इसे हम किसी चैनल में मैं आप सिब लों का दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ फर्स टाम विजिट के है चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना फ्री स्टाउक मार्केट क्लासेस इस चैनल को भी चाहतो फॉलो कर सकते हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो या पर भी बेल आइकन को इट करके औल सिलेट करके रख लेना चैनल का लिंक उपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो चलिए खिलाल इस वीडियो को स्टाट कर लेते हैं अब सब लोग को बता है हाँ थोड़ी सी नेगेटिविटी जादा है हर एक सेक्टर से रिलेटेड मतलब कोई खबर अगर सामने आ जाते ब्रेकिंग निउस तो नेगेटिविटी देखने को मिल जाती है बाजार के अगर हम लोग बात करें तो उपर इस तर से प्रेशरी देखने को मिल रहा है तो जो चीजे चलते हैं उसको थोमें कबर करते रहता हूँ तो इसके चलते बहुत सार लोग गुसा भी हो जाते सर कभी तो अच्छी खबर लेके आओ तो दोस्तो अगर खबर अच्छी आएगी तो आपके सामने ज़रूर रखूंगा जान बुचके थोड़ी ना क्रियेट करेंगे तो चलिए अभी जो लोग इच्छा व्यक्त कर रहे थे कि कुछ तो अच्छी खबर आ जाए है तो खबर आप सब लोग को कहा से आती वी देखने को मिली है मैं अगेन कहना चांगा दोस्तो शेर मार्केट ही लंबी अधी का प्रोसेस है ऐसा नहीं होता है कि अच्छी खबर मतलब सब कुछ ही खतम हो गया ताला लग गया अभी सिर्फ ही सिर्फ तेजी ही देखने को मिली कि नहीं तो यह हमेशा प्लस माइनस का मतलब बोलते ना यह तराजू में चीज़े चलती है कभी कभी नेगेटिवेटी में थोड़ी सी वजन पढ़ जाता है तो तराजू नीचे आ जाता है कभी कभी पॉजिटिविटी तो तराजू उपर चला है मतलब यह सारी चीज़े होती रहती है ठीक है अमेरिका में अगर हम लोग बात करें तो आपको पता ही है बैंकिंग सिस्टेम में हड़कम मचा हुआ है इसी चीज़ के चलते है आईटी सेक्टर में भी डिस्टर्बंस देखने को मिल रहा है पूरे दुनिया की यही खानी है इसमें कोई बड़ी बात है आपे नहीं है सो रोस्तो आईटी सेक्टर की बात करें तो आज की दिन एक बहुत ही इंपोर्टेंट इवेंट अमेरिका में हम लोगों को देखने का आपे मिलने वाला था और उससे रिलेटर वो चीज़े सामने भी आ चुकिए कौनसी चीज एसेंचर की बात करें इस चैनल को अगर आप फॉलो करते हो गया भी पहले जब मैंने शुरुआत की थी इस चैनल की तो मतलब बहुत सारो लोग को मतलब यह बेसिक जो चीज़े रहती है उसके बारे में पता ही नहीं था अभी दीमे देमे करके बहुत सारो लोग को पता है यहापे चल चुका है तो अगर हम लोग बात करें तो आप सब लोग को यह बता दू यह देखिए यह वर्ड की नमबर वन IT service प्रोवायड करने वाली company है तो आप देख सकते हो essential का number one देखने को मल जाते है उसके number two पे देखिए कौन है हमारा TCS है number three पे हमारा ही भारत का info s है पहले number two पे कौन था पता है IBM हुआ करता था तो IBM को नीचे खीच कर लाया, कि इसने TCS और Infosys ने, तो ये चीज़े देखने को मिल जाती है, कि Essential क्यों important है, देखे जो अमेरिका के companies होते हैं, उनका profit, उनका revenue, उनके clients बहुत बड़े-बड़े हैं, यह देखे, मैं थोड़ा सा आपको इनका ये बता देता हूं, कि business कितना ह होता है, business देखे, 2023 को पकड़ लेते हैं, कितना है, 39,867 million dollar, second number पे को नाते है, हमारा TCS, कितना है, 17,000, 17 का डबल कितना, 34,000, still essential देखे, का पे खड़ा है, 39, विप्रो नहीं, माफ किजेगा, Infosys, कितना है, 13,000 million dollar का business के, अगर हम लोग बात करें, कितना है असेंचर का, 39, मत मतलब Infosys की अगर हम लोग बात करें, तो मतलब तीन गुना बड़ी है, Essential, Infosys से, मतलब मैं आपको यह क्यों बता रहा हूँ, कि Essential में जो भी चीजे होती है, यह इतने बड़े companies है, तो उसका reaction हम लोग को इन companies में usually देखने का आपे मिल जाता है, बहुत छोटे companies रहेंगे न अगर हम लोग बात करें, Micro Cap, Medi Cap, Small Cap, उनके ओपर इतना प्रभाव नहीं पड़ता है, बट यह Essential के जो numbers है, तो अपने size के ही companies के साथ क्या होती है, तो definitely कल के दिन Infosys, TCS इनके ओपर जादा फोकस रहेगा, क्योंकि Essential के अभी quarter 2 के numbers आ चुके, Sir क्या बोल रहें, quarter 2, I guess quarter 4 बो आपने को मिल जाता है, Vipro, हम लोग को यहापे number 9 पे देखने को आपे मिल रहें, पहले 7 पे था, अभी 2 position नीचे आते वे देखने को मिल चुका है, और कौन सी है, Tech Mahindra, 15 से सीधा 11 नंबर पे jump मार दी Tech Mahindra ने, बहुत अच्छी बात है, और कौन सी है, थोड़ा सा नीचे जाएंगे, जाएंगे, और कोई है company, तो यह दिखिए, L&T, LTM आइंटर की अगर हम लोग बात करें, वो 19 पे position पे आते वी देखने को मिली है, तो यह सारे हमारे भारत के companies, IT services, जैसे मैंने आप लोगं को बला ना, कि इंडिया की अगर पैचान है, कोई sector से related world में, तो IT services से related देखने को मिल जाता है, अभी जैसे मैंने आपको बता है कि essential के number आये है, तो number कैसे आये, इसी के उपर तो बाकी IT companies का reaction देखना यहापे बन जाता है, तो अगर मैं headline अगर आपके सामने यहापे रख दू, तो आप यहापे देख सकते है, essential ने क्या कर दिये है, जो उनके guidance ह वो हमनों को उसके साथ, वो मतलब numbers को beat करते हुए, अच्छे positive चीज़ों के साथ आगे बढ़ते हुए देखने को आपे मिल रहे है, मतलब अगर आप headline देखोगे, तो essential report quarter to revenue at 15.8 billion and beat the estimate, but quarter 3 के जो forecasting है, आने वाले समय में, वो उन्होंने trim यहापे कर दिया, no doubt इतना ज्याद टाइट देखने को मिल रहा है, so quarter 3 में थोड़ी ना बोलेंगे नहीं, जम के performance यहापे होगा करके, यह तो expected चीज़ थी, सिर्फ यह देखने वाली बात थी, कि इस वक्त उनका performance कैसे रहे हैं, सबसे important चीज़ को किसके उपर थी बता है, focus, कि इनको नए business, जो renew होते है, उसम है, बहुत सारी चीज़े पढ़ने लायक होते है, अभी हम लोग जैसे मैंने बोला ना, एक overview कर लेंगे, फटा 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 फट कवर कर लेंगे, तो revenue देखे, अभी हम लोगों ने देखा था 15.8 billion, कितना increase हो है, 5% US dollar की terms में बात करे हैं, लोकल currency की इसाब से 9%, मतलब अच् currency के हिसाब से वो बात करें, US में भी है, और लोकल currency की बात करें, क्योंकि एसेंचर worldwide है, तो दो-दो चीज़े present करते हैं, anyways हम लोग इतना ही देखेंगे, कि 22.1 billion, मतलब नए bookings शांदार है, और increment भी देखने को मिल रहा है, इन बोथ the currencies, बहुत ही कमाल का performance हम लोगो फिलाल तो देखने को आपे मिल रहा है, then अगर हम लोग आपे आगे बढ़ जाते हैं, थोड़ा-थोड़ा, तो आपे आपे देख सकते हो, तो रोस तो next point आप देख सकते हो, gap EPS, gap EPS मतलब क्या, generally accepted accounting principle, ये सारी जो चीज़े आपे रहती है, उसके हिसाब से अगर हम लोग earning per share की ब steady करके, normal अगर हम लोग बात करें, तो आपे हलकी सी गिरावट है, then operating margin की अगर हम लोग बात करें, वहाँ पर भी अगर हम चेक करेंगे, तो कितना है, 12.3% compared to 13.7% in a second quarter, so वो भी चीज़ हम लोग को फिलाल तो देखने को आपे मिल रही है, so overall अगर हम लोग आपे बात करें, तो company का EPS and margin में थोड़ी से अलकी सी गिरावट देखने के पड़े, ये 2022 के हिसाब से बात हो रही है, अगर मैं comparison की बात करतों, fiscal 22 अभी है, 23 है, right, तो उस हिसाब से हम लोग comparison यहाँ पे देख रहे है, then अगर हम लोग बात करें, तो company ने dividend भी डिकलेर किया है, जो कि आप easily check यहाँ पे कर सकते हैं, then company ने अलग-अलग business, regional wise, sector wise उन्होंने आपे बाते की है, नियोर्क से related उनका performance यहाँ पे कैसा है, then आप check कर सकते हैं, बहुत सारे लंबे चीज़े यहाँ पे रहती है, तोटल अगर हम लोग बात करें, 13-15 पेज का आप लोगों को PDF देखने के मिल ज तो revenue आप देख सकते हैं, communication, media, technology है, health है, public services है, products है, resources है, बट यह वाला थोड़ा सा ज्यादा serious है की financial services, वही पे हम लोगों को ज्यादा चीज़े अनबन होते भी देखने को मैं रहे हैं, तो वहाँ से इनका revenue क्या घटा है, तो आप check कर सकते हैं, financial services की बात करें, तो 3 billion dollar के आ services, यह जो pillar है, उसके उपर थोड़ा सा ज्यादा focus है आपर जा रहा है, क्योंकि अमेरिका के अगर हम लोग बात करें, तो banking, जो अगर हम लोग बात करें, जो financial services and insurance से related जो चीज़े हम लोग को देखने के आपर मिल रही है, उसके उपर ज्यादा focus है आपर किया जा रहा है, then अगर हम लोग बात करेंगे, next अगर कौन सा important चीज़ है, तो dividend तो वैसे तो यहापर हो चुकी है, yes, एक important चीज, कि business outlook, यह जो आने वाला जो third quarter रहेगा, right, fiscal 23 के हिसाब से, तो क्या expect कर रहें, तो basically अगर हम लोग बात करें, तो थोड़ा सा वो अपने target को थोड़ा सा cut कर सक यही expectation है, जो कि हम लोग ने title में भी already यहापर पढ़ लिया है, बट एक बार थोड़ा सा overview कर लेतें कि exactly क्या expect करके चल रहे है, so total अगर हम लोग यहापर बात करें, dollar के ही terms में, तो range देख सकते 16.1 billion dollar से लेके, 16.7 billion dollar के आसपास, right, तो overall increment expect करें, बट yes, last time जो उन्होंने बो चर में, क्योंकि uncertainty बनी वे न, overall system में, तो इसके चलते हैं, थोड़ा सा उन्होंने अपना ही performance को थोड़ा सा down करके आपे, सारी बातों को present यापे किया है, सो रोसो कुल मिला के outcome क्या निकल करा है, कि इस वक्के जो company के numbers है, वो उन्होंने जबरदस यापे performance यापे दिखाया है, future में जो expected था, कि वो train करेंगे forecasting को, वही उन्होंने किया है, anyways, ये सारी चीज़े तो बोलने की होगी, market में इस number को कैसे नेखा, वही तो ultimate चीज रहती ह तो दोस्तों अभी आप देख सकते, essential जो stock अभी फिलाल चल रहा है, बापरे बाप, 7% सवा, 7% तेजी के साथ, हम लोगों को फिलाल, जब video बना रहो, तबी कि मैं बात कर रहा हूं, market बहुत लंबी देर तक चलता है, आपको पता है, volatility चलती रहेगी, बट 7% के आसपास की भयंकर तेजी, essential में देखने को मिलें, मतलब क्या है, कि लोगों ने इस number को accept किया, welcome किया है, definitely हम लोग कह सकते कि, जो expectations यहाँ पर किये जा रहे थे, कि नई bookings नहीं होगी, या फिर उसमें कम तरता देखने को मिलेगी, बट ऐसा तो फिलाल तो देखने को यहाँ नहीं मिला है, यह एक सबसे बड़ी positive बात फिलाल तो देखने को आपे मिली है, तो इसी चीज़ के चलते, शायद से essential के जो numbers है, मतलब बोलते हैं ना कि ऐसा ही market का trend, मतलब बोलते हैं कि ज़्यादा expectation नहीं होते हैं थभी हम लोगों को अच्छी कासा performance देखने को मिल जाते हैं, इसके हम लोगों ने क्या दिखा है, essential ने बहुत कमाल के numbers दिखा हैं और हाथ में क्या लगा, ultimately गिरावट, क्योंकि over expectation, इन company से हमेशा over expectation की जाती है, कि यह पीछ पे आएगा, तो यह तो भाई 100 लगा ही देगा, तो वैसे ही चीज़ है, तो इस वक्त अगर देखा गया, तो कोई ज़्यादा expectation नहीं है, सबको पता है, band बजी हुई है, IT sector से related, बट आप देख सकते हैं, ऐसे ही माहल में, जो numbers उनने दिखा दिये, इसका reaction 7% की तेज़, अभी essential 7% भागा, मतलब definitely उसी size के जो companies है, TCS, Infosys, हम कह सकते हैं, इन से related जो एक bad commentary बोली जा रही है, कि बहुत ज़् खराब कर सकते हैं, वो भी शायद से थोड़ा बहुत, हम कह सकते हैं, turn होती हैं, देखने को मिल सकते हैं, हाला कि individual performance के उपर depend करता है, बट फिर भी market आपको पता है, थोड़ा advance में react करता है, so TCS को तो अभी हम लोग फिलाल judge नहीं कर सकते, check नहीं कर सकते, बट Infosys तो हैं हम आप news इन से related आ रही थी, कुछ जादा ही negative लेकर चल रहे थे, इतना तो नहीं होगा, कुछ अगर हम लोग बात करें, रिपोर्ट सामने आ थे, अभी निर्बल बंक की अगर हम लोग बात करें, उन्होंने तो 40% के downside की बात की थी, तो ये कुछ चीज़ें हम लोग को देखन हम लोग को देखने को मैं थे, उसके बाद, essential के number में एक मतलब बोलते है न, उमीद की किरांट दे दी है, कि चलो बहुत थोड़ा बहुत तो positive ही आपे हो जाए, right, फिलाल मैं again कहे रहा हूँ, कोई तकलिफ ये खतम नहीं हुई है, बट situation की इसाब से चलना पड़ता है, तो वही चीज़ें हम लोग को continue होते ही देखने को मैं रहे है, बाकि अगर हम लोग बात करें, ICC bank भी American बाजार में अच्छा करते हुए देखने को मैं रहे है, अगेन कहे रहा हूँ, ये सभी के सभी ADR है, US dollar के terms में है, HDFC bank की बात करें, तो 2% की तेज़ी से बढ़ रहे है, मत 5 से कल इंडियन मार्केट के लिए भी अच्छी खबर यापे हो सकती है, बैसिकली ट्रेडिंग वालों की बात है हो जाती है, बट फिर भी रोज अगर हम लोग डेली बेसे के उपर इसको अगर सीख लेते हैं, तो मार्केट का अंदाजा आ जाते है, ये देखे, ADR, इंडि तो थोड़ा सा एक हरा चाट पिटन इनमें देखने को मल रहा है, जो की लगातार लाल-लाल निशान देखकर, मतलब बहुत सारे लोग यहापे demotivate हो चुके थे, तो बेसिकली अगर हम लोग बात करें, American Bazaar भी 300 पॉंट की तेजी के साथ चल रहा है, क्योंकि future भी उसी के पॉजिटिव बात है, आपे बन रही है, तो American Bazaar की closing कैसी होती है, उसी case आप से सारी चीज़े निरबर रहे गया है, NASDAQ की भी एक बात करें, तो वो भी आप देख सकते नियरबाई 2% के आसपस हम लोग को चलते वे देखने का आपे मिल रहा है, तो ऐसी तेजी बरकरार र पॉजिटिव लोज कर लेते, तो कल के दिन इंडियान मार्केट के लिए थोड़ी सी रहत वाली बात जरू साबित हो सकती है, तो आशा करता दोस्तों वीडिया एलफो लगाओगा तो जरू लाइक और शेर कर देना, डिमेट अकॉन अगर आपन नहीं किया है, तो लिंक न